नमस्कार बहुत स्वागत है आपका अगर नौकरी प्राप्ति में अर्चने आ रही हैं नौकरी मिलने में समस्याएं आ रही है या फिर आप जितना पढ़े लिखे हो आपकी योगिता जितनी है उसी साफ से आपको जौब नहीं मिल पा रही है तब क्या करें सनीवार्ग का दिन सनीदेव को समरपित है और जीवन में हर तरह के कर्म और उसके फल से सनीदेव का सीधा संबंध होता है ये तो हर कोई जानता है कि कर्म फल दाता है अगर कोई तो वो हैं सनीदेव अब बैक्ति किस तरह के कर्म करेगा ये भी सनीदेव ही बताते है अगर अनुकूल हो तो करियर में सफलता मिलती चली जाती है आपकी मंचाही सफलता आपको मिलती है और किसी तरह की बाधा भी जीवन में नहीं आती ना तो आपके रोजगार में और ना ही आपके वेपसाय में लेकिन अगर सनी देव कुंडली में निगेटिव हो जाएं तो कि हर समस्या को दूर किया जा सकता है आज यही हम आपसे साजह करने वाले हैं अगर आप को नौकरी मिलने में समस्या आ रही है नौकरी नहीं मिल पारी है वैसे भी अभी का वक्त जो लॉक्डाउन का वक्त है करोना वायरस का वक्त चल रहा है बहुत सारी जीवन में परिसा शुक्रवार के दिन रात में काले चने पानी में भिगोले अब ये काला चना क्या होता है दिखी चना दोत रखा होता है एक होता है काबुली चना वाइट वाला बड़ा बड़ा एक होता है ब्राउन चना जिसको हम काला चना भी कहते हैं और ये सनिदेव से सिधा संबंध रही हो तो सनी वार के दिन केबल आप सुक्रवार की रात में काले चने को पानी में भीगोना है आपको और सनी वार के दिन इस पानी से निकालिए अब सरसों के तेल में पकाले याद रखिए सरसों का तेल इसमें आपको नमक मसाला बेगेर कुछ भी नहीं डालना है अब सनी बार के दिन किसी भी पसू को इसको खिला दीजिए यह प्रयोग आप तीन सनी बार लगातार करें नौकरी में मिलने में अगर कोई परिशानी है समस्या है तो दूर हो जाएगी नौकरी मिलना आपके लिए आहसान हो जाएगा बहुत सरल बहुत सिंपल उपाय है आप चरूर क लिए अब दूसरी समस्या होती क्या है कि नौकरी तो है लेकिन जितनी आपकी योग्यता है उस हिसाब से नौकरी आपको नहीं मिल पा रही अब आपने पढ़ाई लिखाई तो इंजरींग की कर ली लेकिन पढ़ा रहे हैं ट्यूसन अब योग्यता के अनूसार तो कुछ भी नहीं अब बन गया टीचर तमाम तरह की परिशानिया जीवन में आ जाती है ऐसे में क्या करेंगे सनीवार के दिन साम के समय एक कटोरी में सर्सों का तेल ले याद रखिएगा स्टील की कटोरी में सर्सों का तेल अब अपने बाएं हाथ की मिडल फिंगर यानि संग सनचराय नमह इस मंदर का 108 बार जब कीजिए फिर उसी तेल में पीपल के ब्रिश के नीचे बाती डालकर रुई का दीपक जला दें तो आपकी जो योग्यता है उसी अनुसार आपको नौकरी मिल जाएगा ये उपाई भी आप तीन सनी बार लगातार कीजिएगा तो आप छोटे छोटे उपाई करके जिवन में आ रही तमाम परिशानियों से मुक्ति पा सकते हैं फिला लंबी डालेंगे हरहर महादेव धन्यवाद जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें